हेलो गाइस, क्या आप जानते हैं कि रीवा इतना मशहूर क्यों? तो चलिए हम आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्रदेश में स्थित रीवा ब्रिटिश काल के दौरान कभी बड़ी रिसायत एवं बिंद्र क्षेत्र की राजधानी हुआ करती थी। प्रदेश में मशहूर व्हाइट टाइगर के नाम से जाना जाने वाला रीवा एवं 130 मीटर हाइट की ऊंचाई से गिरता हुआ चचाई वाटरफॉल रीवा में स्थित है। हिंदी साहित्य के महान कवि बीरबल का जन्म स्थली रीवा के ग्राम घोघरा में स्थित है। तो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि एशिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट रीवा में स्थित है। इसी प्रकार से बहुत सारी रहस्य हैं जिसके वजह से रीवा आज मशहूर है। हम रीवा से हैं जनाब, लोग हमरे बताए से नहीं, हमरे बोली से हमारी पहचान कर लेता। हमारी वीडियो कैसा लगी अपना कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ।
आपसे यह बताएँगे कि रीवा नाम सुन के लोग डरने क्यों लगते हैं। जब अकबर का शासनकाल था तो रीवा जैसी नगरी को लूटने का उसने प्लान बनाया। जब अकबर को यह पता चला कि रीवा का सबसे बड़ा धरोहर तानसेन वहाँ का एक गायक है, तो अकबर के मन में यह ख्याल आया कि क्यों ना वहाँ की सबसे बड़ी धरोहर अर्थात तानसेन को हम अपने कब्जे में ले लें और उसके बदले में चार तोप दे दें। यह लेन देन की प्रक्रिया में अकबर सफल रहा। कुछ समय बीतने के पश्चात गोविंदगढ़ के विशाल जंगल में सफ़ेद बाघ पाया गया, जिससे वहाँ की आबादी सुरक्षित नहीं रह सकी। यही कारण है कि जिस शहर में इतना बड़ा विशाल शेर हो वहाँ से लोग डरेंगे क्यों नहीं। बस आप जान लीजिए शेर की वजह से लोग डरते हैं। तो आपने देख लिया इतिहास काल से ही रीवा इतना खौफ खतरनाक फेमस स्थान है।
जब इन्होंने 19 नवंबर उन्नीस में अंतरिक्ष की अपनी पहली उड़ान तीन सौ बहत्तर घंटे तक गुजारी, लेकिन आपको जानने की बात यह है कि दूसरी उड़ान के दौरान इनके साथ हुआ क्या। हम अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कल्पना चावला की बात कर रहा हूँ। जब 1 फरवरी 2003 को पृथ्वी का दो सौ बावन चक्कर पूरा लगाने के बाद इन्होंने आना प्रारंभ किया तो इनका कोलंबिया स्पेस शटल अर्थात रॉकेट इनका वायुमंडल में ही ब्लास्ट हो गया। कारण क्या था? कोलंबिया स्पेस शटल अर्थात रॉकेट के बाईं साइड में एक छोटा सा छिद्र पाया गया, जिसके वजह से वायुमंडल की कुछ उसमें गैसें प्रवाहित हो गई, जिसके वजह से वह ब्लास्ट हो गया। अभी बात इतनी ही नहीं, कल्पना चावला जी के साथ अन्य छह महान वैज्ञानिक भी थे। हमारे लिए गर्व की बात है कि हमारे भारत की महिलाएँ अपने लिए नहीं बल्कि हम सभी आप लोगों के लिए अपने जीवन का संपूर्ण बलिदान दे सकते। साल 1327 में जब एडवर्ड तृतीय ने वकालत की शुरुआत की, ठीक उसी समय ड्रेस कोड के आधार पर वकील, न्यायाधीश एवं सामान्य आदमी के वेशभूषा की तैयारी की। वकील एवं न्यायाधीश के काले कोट पहनने का मतलब अनुशासन एवं समाज में सामान्य अंतर। कानून के आंख में पट्टी बंधी होने का मतलब कानून अंधा, मतलब अमीर हो या गरीब हो सबके साथ बराबर निर्णय ले। अब आपका यह प्रश्न है कि डॉक्टर सफ़ेद कपड़ा ही क्यों पहनते हैं, तो आपके जानकारी के लिए बता दें कि सफ़ेद कपड़ा शांति एवं अनुशासन का प्रतीक है।
इससे यह पता चलता है कि डॉक्टर का स्वभाव अच्छा है। और दूसरी चीज़ आप जान लीजिए कि पेशेंट आसानी से पहचान सकता है और यदि सफ़ेद कपड़े में खून लग जाए तो डॉक्टर को सफाई करके अपने साफ सुथरा होने की पहचान दे सके। तो यह महत्वपूर्ण बात सीख कर आपको कैसे लगा आप कमेंट। गाइस, ट्रांसफार्मर में इस प्रकार आपने कहीं न कहीं तो अवश्य रूप से देखा होगा और आपके मन में यह प्रश्न आया होगा कि इसका कार्य क्या होता है। तो हम आपके जानकारी के लिए बता दें कि इसका कार्य ट्रांसफार्मर में ठंडा करने के लिए होता है। इसका नाम रेडिएटर होता है। ट्रांसफार्मर जब गर्म हो जाता है, उसमें ज़्यादा लोड पड़ता है तो उसमें भरा सिंथेटिक ऑयल ऊपर उठने लगता है, उबल कर ऊपर उठता है, फिर रेडिएटर ट्यूब से नीचे धीरे धीरे गिरने लगता है। रेडिएटर ट्यूब में थोड़ा स्पेस होने के कारण उधर से हवा गुजरती है और ऑयल को ठंडा कर देती है। ऑयल ठंडा हो जाता है, अर्थात ट्रांसफार्मर को कूलिंग प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार ट्रांसफार्मर में कूलिंग प्रदान हो जाती है। बड़े आकार के ट्रांसफार्मर कहने का मतलब पावर ट्रांसफार्मर में एग्जॉस्ट फैन लगा होता है, चूँकि उसमें ज़्यादा लोड पड़ता है, उसको ज़्यादा कूलिंग करने के लिए एग्जॉस्ट फैन का यूज किया जाता है। तो इससे पहले यह चीज़ आप क्या जानते थे? यदि नहीं जानते थे तो आप कमेंट करके अवश्य।